PM Modi ji एक नई स्कीम लाएं डी मोनिटाइजेशन की अचानक से जिसमें कि अब 500 और 1000 के नोट अब इलीगल हो जाएंगे वो कहते हैं कि इससे करप्शन कम होगा, इससे ब्लैक मनी वापस आएगा और इससे जो नकली नोट बन रहे हैं पाकिस्तान से आ रहे हैं, वो भी बंद हो जाएंगे तो पहली बार सुनने में मुझे लगा वाग, बहुत अच्छी चीज़ है ये तो बहुत ही अच्छी स्कीम है, मैं भी इससे खुश था, बहुत सारे लोग खुश थे क्योंकि जिन जिन लोग पास काला तन रखा है, वो अगर अब बैंक में डिपोजिट कराने जाएंगे तो बैंक वाले उनकी सैलरी से कंपेर करके बता देंगे कि इन्होंने टैक्स की चोरी करिये, इनकी सैलरी इतनी है ये जितना पैसा ही डिपोजिट करा रहे है लेकिन इस बात पर उपोजिशन पार्टीज ने इस सवाल उठाया कि जातर पैसा तो अपना स्विस बैंक में रखा है या फिर लोगों ने इसको गोल्ड में बना लिया, किसी और आसिट में बना लिया अब ये बात भी सही है, इससे पी-एम मोदी खुदेगरी करते हैं उन्होंने ट्वीट करके बोला था कि जातर पैसा तो स्विस बैंक में रखा है इसके बावजूद भी, मुझे लगा कि कही ना कही कुछ ब्लाक मनी तो वापस आएगा, चाहे वो एक-दो परसंटी क्यों ना हो लेकिन अब 3-4 दिन बाद जैसे इस स्कीम के वारे में और पदा चलता है, वैसे वैसे और ये ज़्यादा लग रहा है कि ये पूरी स्कीम सिर्फ एक चुनावी जुमला थी, इसकी एफेक्टिविटी बहुत ही कम है ऐसा इसलिए क्योंकि इस पूरी जशन के पीछे सरकार ने छुप छुप के कुछ ऐसे डिसिजन्स लिये हैं कि जिससे ये जितने भी करप लोग हैं, उनमें से आधे जाधे इस स्कीम से बढ़ जाएंगे पहला डिसिजन ये है कि इन्होंने एक अमेंडमेंट किया है एंटी करप्शन अक्ट में इस अमेंडमेंट की वज़े से अब CBI या कोई भी और इंवेस्टिगेटिव एजनसी किसी भी गवर्मेंट इंपलोई को इंवेस्टिगेट नहीं कर सकती करप्शन पर यानि सेंटर गवर्मेंट में काम करने वाला कोई भी इंपलोई एक पियोओन से लेके एक सेक्रेटरी तक किसी को भी कोई भी इन्वेस्टिगेटिव एजनसी इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकती without permission from authority और यह अथोरिटी गवर्मेंट खोदी है जिते इंदर सिंह कहते हैं यह इसलिए लाए हैं लोग में अमेंडमेंट ताकि सारे इमानदर ओफिसर्स को प्रोटेक्शन की जरुवत नहीं होती है किसे बेफूफ समझ रहे हैं आप किसी को प्रोटेक्शन की जरुद है तो वह और गंदी तरह टारगेट कर सकती है अब यह इन्वेस्टिकेटिव एजेंची जो पर्मिशन देंगे नहीं भरस्टाचारी नेताऊ पर इंवेस्टिकेट करने की और ये खाली honest officers पर permission देदेंगे इन्वेस्टिगेट करने की एक और चीज जो government ने बोली थी वो यह है कि अब जो मंदिर है मंदिरों के donation boxes में जो पैसा collect होता है वो इस चीज से exempt है उसकी कोई upper limit तक नहीं है उसमें कितना भी पैसा cash deposit हो उस पर कोई income tax officer आके investigate नहीं कर सकता इसका मतलब जितने भी ये wrong number बाबाज है wrong number सादूज है ये सब एक मंदिर को money laundering का hub बना देंगे तो तो दो सबसे बड़े corrupt institutions एक ये religion का धंदा करने वाले और ये government officers जो bribe मांगते हैं दोनों को इन से इस scheme से कोई फरक नी पढ़ने वाला है तीसरी चीज जो उटी थी वो थी कि BJP के कुछ लोगों को इस scheme के बारे में पहले सी जानकारी मिल गई थी और उन्होंने अपने पैसे को पहले ही ठिकाने लगा लिया इन फैक्ट खाली BJP वालों को इनी बहुत सारे लोगों को इस scheme के बारे में पहले सी पता था कि इसा होने वाला है तो उन्होंने अपने पैसे को पहली फॉरण में भेज दिया या उसको गोल्ड में convert करा लिया इस चीज के बहुत से proof मौजूद है सबसे बड़ा proof ये अख़बार ही है एक ये गुजराती अख़बार है जिसमें एक ख़बर आई थी कि 500 और 1000 के नोट बंद होने वाले है तो आप इनको यूस करना बंद कर दीजे ये 1st April 2016 में आई थी ये ख़बर दूसरी सबसे बड़ी चौका देने वाली ख़बर ये Times of India की है 8 April की इन्होंने लिखाए कि State Bank of India की statement थी कि काफी सारे लोगों ने अपना cash withdraw करना शुरू कर दिया क्योंकि market में रूमर्स फैल रहे हैं कि 500 और 1000 के नोट बंद होने वाले हैं तो लोगों ने cash निकालके उसको safe assets में deposit करना शुरू कर दिया जैसे कि gold में या कुछ और खरीद लिया उस पैसे से 8 April ये चीज 6-7 महीने पहली हो चुकी थी इसके बाद सवाल ये उठा था कि future में जो corruption होगा उसको रोकने के लिए क्या किया जाएगा नए नोट्स में कुछ खास बात है क्या नई तो क्योंकि 2000 का नोट 1000 के नोट से बढ़ा होता है तो future में black money कलेक्ट करना और असान हो जाएगा जो की sense बनाता है ऐसा होई जाएगा लेकिन कुछ लोगों ने इस बात पर rumor उठा है कि नए नोट्स में एक नैनो जीपियस होगा वो कहते है कि नैनो जीपियस सैटलाइट से कॉंटाक्ट करके सरकार को बता देगा कि या ब्राइट दे रहे हो तो आप पखड़े जाओगे ऐसा कुछ नहीं है सब अखवास है इन फैक नए नोट्स में एक भी नया security फीचर तक नहीं है तो ये कहना कि जो पाकिस्तान से नकली नोट्स बनके आ रहे हैं ये बनने कम हो जाएंगे future में ये कहना भी गलत होगा क्योंकि नए नोट्स में कोई भी security फीचर नए नहीं है एक और चीज़ जो demonetization scheme के बारे में उठी थी वो थी कि लोगों को कितनी परेशानी हो रही है इसमें इसमें मैं जादा कुछ कहना नहीं चाता हूँ या आपको social media पर खुदी दिख रहा हुगा या आपको खुदी experience करने को मिल रहा होगा लेकिन जो बाकी सारे reasons मैंने बताए उन reasons को देखते हुए इस पूरी demonetization scheme के बारे में ये कहा जा सकता है कि एक कदम आगे की उड़ देखा लेकिन चार कदम पीछे चले तो ये थी मेरा इस scheme के उपर धन्यवाद झाल कर दोवाद